ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल vrat Katha astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि अगर गर्भवती महिला ने बेबी बॉय को कंसीव करा है तो उसके कौन से अंगों में सबसे ज़्यादा दर्द रहता है। देखिए, अधिकतर जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनकी मतलब बॉडी में पेन बना ही रहता है, हाथ पैर सिर में मतलब दर्द बना ही रहता है। लेकिन अगर आपने बेबी बॉय को मतलब कंसीव करा होता है तो मोस्टली मतलब आपके दो तीन जगह पर मोस्टली आपको रुक रुक के दर्द होता ही रहता है, या आपको बहुत ज़्यादा उस जगह पर पेन हो रहा है, तो आप इससे एक मतलब कंफर्म कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। दोस्तों, अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो इन अंगों में आपके मोस्टली दर्द रहता ही है और अधिकतर गर्भवती महिलाओं में ये बिल्कुल सही पाया गया है। ये जो लक्षण मैं आपको बताने वाली हूँ ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है और मेरी pregnancy के मतलब दोनों pregnancy में ये वर्क करता था। तो दोस्तों, उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहला है दोस्तों, अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो आपके पैरों में दर्द बना ही रहता है और मोस्टली अगर आपके राइट वाले पैर में, अगर आपके जो पैर की जो पिंडलियाँ हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा जैसे दर्द, ऐंठन महसूस होती है, आपको अपनी जांघों में बहुत ज़्यादा मतलब जैसे दर्द, खिंचाव महसूस होता है, या पैरों के पंजों में आपको दर्द बना रहता है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगर आप थोड़ी देर बैठते हैं और आपके पैर सुन्न पड़ जाते हैं, यानी आपको पैरों में झंझनाहट होने लगती है थोड़ी देर बैठते ही, आपकी नसें खिंचने लगती हैं, यानी आपकी नसों में बहुत ज़्यादा आपको खिंचाव महसूस होता है पैरों में, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। दूसरा हिस्सा है दोस्तों, वो है आपकी बैक पेन, यानी अगर आपको कमर में रुक रुक के दर्द होता रहता है या आपके कुले में मतलब कमर से जो नीचे वाला हिस्सा है हिप्स में आपको ज़्यादातर जैसे दर्द होता रहता है, या पीठ की जो रीढ़ की हड्डी है उसमें आपको दर्द होता हुआ अगर नीचे तक मतलब आपके पेट तक आपको दर्द होता रहता है, या रुक रुक के बीच में होता है, या सेवन्थ एट्थ मंथ से आपको कंटिन्यू दर्द हो रहा है, तो ये साइन देखिए हंड्रेड परसेंट लड़का होने का माना जाता है। अगला अंग है दोस्तों, वो है गर्भवती महिला की जो ब्रेस्ट है उसमें आपको बहुत ज़्यादा जैसे भारीपन या हल्का सा भी जैसे आप मतलब दबाते हैं तो आपको दर्द होने लगता है। आपकी जो ब्रेस्ट की निप्पल है उसमें अगर आपको जैसे दर्द, खिंचाव महसूस होता है, जैसे आप थोड़ा सा भी जैसे दबाते हैं तो आपको पेन होता है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला और आखिरी है दोस्तों, वो है गर्भवती महिला का जो प्राइवेट पार्ट है या योनि में आपको हल्का फुल्का दर्द, खिंचाव महसूस होता है, यानी मतलब सातवें आठवें महीने से अगर आपको बहुत ज़्यादा जैसे उठने बैठने में दर्द महसूस हो रहा है या खिंचाव महसूस हो रहा है, नीचे की मतलब हिस्से में अगर आपको ज़्यादातर दर्द होता रहता है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है।
दोस्तों, अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो इन अंगों में आपको ज़रूर दर्द देखने को मिलता है और मेरी pregnancy के टाइम पर भी ये दर्द मुझे मतलब रुक रुक के और सेवन एट मंथ से तो मतलब कंटिन्यू होता रहता था। तो दोस्तों, इससे आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।